दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आपके पास बहुत सारी Excel की फाइल एक फोल्डर में पड़ी हुई है, अब आप ये चाह रहे हैं उन सभी फाइलों का डेटा इकट्ठा होके एक फाइल के अंदर आ जाए, तो वो हम कैसे कर सकते हैं। काफ़ी लोगों ने बहुत बार मैसेज किया है, व्हाट्सएप किया है कि सर मुझे ये बता दो कैसे होगा, हमें बहुत ज़रूरत पड़ती रहती है। ऐसा होता है कि उनके पास सौ फाइलें हैं, दो सौ हैं, पाँच सौ फाइलें हैं, एक फोल्डर में पड़ी हुई हैं। और वो कहते हैं सर अगर पाँच छः फाइलें हैं तो हम तो उसको ओपन करके कॉपी पेस्ट करके कर सकते हैं एक ही फाइल के अंदर, लेकिन हमारे पास एक फोल्डर में दो सौ, पाँच सौ, हज़ार फाइलें पड़ी हुई हैं, अब उसका डेटा एक सिंगल फाइल में हम लाना चाह रहे हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा टाइम लग रहा है। एक फाइल को ओपन करो, फिर कॉपी करो, फिर पेस्ट करो। तो कोई ऐसा शॉर्टकट बता दो जिसकी हेल्प से हम वन क्लिक में सारा डेटा जो है एक ही फाइल के अंदर आ जाए। चार तरीके इसमें आपको मैं बताने वाला हूं और ये मुझे भी नहीं पता था, मैंने गूगल से रिसर्च करी, काफ़ी टाइम लगा। जो भी वीडियोस जो है यूट्यूब पे पड़ी हुई हैं वो मैंने चेक करी, लेकिन उसमें कोई ऐसा सोल्यूशन नहीं मिला जो कि वन क्लिक में हो। सभी ने लंबी लंबी वीडियोस बना रखी हैं, बहुत हैवी उसके अंदर जो है तरीका बता रखा है, मतलब कोई ऐसा नहीं है कि भाई एक स्टेप कर लो, सबने बताया कि गेट डेटा में जाओ और ये करो वो करो, बहुत ही लेंदी तरीका है। लेकिन यहाँ जो मैं आपको बताऊंगा उसमें आपको एक कोड जो है मेरी वेबसाइट पर पड़ा हुआ है, वहां से कॉपी करना है, अपनी फाइल में पेस्ट करना है, रन करना है और सारी फाइलों का जो डेटा है वो एक ही फाइल के अंदर आ जाएगा। कैसे करना है, वीडियो को स्किप मत करना, वरना आपको क्या होगा, एक भी स्टेप मिस कर दिया तो फिर आपको आपको समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो चलिए लैपटॉप पर चलते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको गूगल पे पहले सर्च करना है TechGuruPlus merge Excel file. आप जैसे ही ये सर्च करोगे तो ये मेरा एक आर्टिकल आएगा, इसके अंदर मैंने कोडिंग वगैरह डाल रखी है, इसको खोल लेना, मैंने ऑलरेडी खोल रखा है। तो देखिए ये आपके सामने आएगा, चार तरीके मैंने बताए हैं। तो देखो यहाँ पर क्या है, मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया है, लेकिन अगर आप इसको अभी कॉपी पेस्ट करोगे तो समझ में नहीं आएगा, वीडियो देख करके आप समझ लेना। ठीक है, तो पहला तरीका मैंने ये बताया है, पहला ये कोड है वो ये है, ये वाला कोड है, ठीक है ना। दूसरा जो कोड है वो ये वाला है, अलग अलग कोड है सब और सबका अलग अलग काम है। तीसरा कोड मैं आपको दिखा देता हूं, तीसरा ये वाला कोड है और चौथा ये वाला कोड है। सबके अलग अलग काम है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, एज पर आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें चीजें होंगी। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ एक आ, मेरा डी ड्राइव के अंदर, यहाँ पर यहाँ से स्टार्टिंग से ले लेता हूँ। डी ड्राइव में मैं गया और यहाँ पर मेरी फाइल्स के नाम से एक फोल्डर है, ये वाला, इसको हम ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पर मेरी तीन फाइलें हैं, तीनों फाइलें जो हैं अलग अलग हैं और काफी सारा डेटा है। जैसे कि मैं यहाँ पर ले लेता हूँ जनवरी वाली, ठीक है, और देखते हैं अंदर इसके अंदर कितनी एंट्रियां हैं। तो देखो यहाँ मैं क्लिक करता हूं तो यहाँ पर लिखा हुआ है सोलह सौ बारह, सोलह सौ बारह टोटल एंट्रियां हैं, ठीक है। फरवरी ले लेते हैं, चलो यहाँ क्लिक किया, ग्यारह सौ छिहत्तर इसके अंदर एंट्री है, ठीक है। फरवरी और मार्च वाली में ले लेते हैं, मतलब ग्यारह सौ, बारह सौ, चौदह सौ ऐसी एंट्री है। देखो चौदह सौ दो एंट्री है। अब हम इसको वन क्लिक में करेंगे तो यहाँ पर मैं कंट्रोल एन करके न्यू फाइल ले लेता हूँ। कोई इसमें कोई डेटा नहीं है, कुछ नहीं है, ब्लैंक है। अब देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर दबाना है आपको ऑल्ट के साथ एफ इलेवन बटन, तो क्या होगा, विजुअल बेसिक एप्लीकेशन खुल जाएगा, जहां पर हमें कोड पेस्ट करना है। इसको बंद कर देता हूं, दूसरा तरीका बता देता हूं। शीट पर राइट क्लिक करेंगे, व्यू कोड में जाएंगे तो वही जो है एप्लीकेशन यहां पर खुल जाएगा, ठीक है। तो आपके सामने जो है ये इस तरह से आएगा। यहां पर आप जाना इंसर्ट में और यहां पर जाना मॉड्यूल में, तो एक ब्लैंक मॉड्यूल आ जाएगा। यहां पर वो कोड पेस्ट करना है, तो हम वेबसाइट पर जाते हैं, तो यहाँ पर ये वाला हमारा कोड है, इसको कॉपी कर लेते हैं। ये फर्स्ट वाला कोड है, देखो मैं आपको दिखा देता हूँ फर्स्ट वाला, अब यहाँ पर मैं इसको कंट्रोल वी करके पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करूंगा, इस बटन पर, ये रन का बटन है, या फिर यहाँ रन पर क्लिक करके कर सकते हैं या F5 दबा सकते हैं। चलो इसको मैं दबा देता हूँ। अब देखो कोड रन होना शुरू हो जाएगा और जितनी फाइलें होंगी उतना थोड़ा ओपन करेगा, कॉपी करेगा, तो टाइम लगेगा, ठीक है। मेरी तीन फाइलें हैं तो तीन बार ये प्रोसेस होगा। तीन फाइल खुली बंद हुई, ये देखो क्लियर हो गया। अब इसने क्या किया, इस वाले कोड ने, इस वाले कोड ने जो फाइलें वहां पर थी, तीन फाइलें जो थी जनवरी फरवरी मार्च वाली, वो इसने एक ही शीट के अंदर लाकर पेस्ट कर दी हैं। देखो यहाँ फरवरी है, जनवरी है, मार्च है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि यार हमें तो डेटा एक के नीचे एक चाहिए था, ये तो अलग अलग फाइलों में डाल दिया। अभी करेंगे उसको भी, आप बेफिक्र रहिएगा, ठीक है। तो पहले कोड का काम ये है। अब हम अगले कोड पर चलते हैं, कोड नंबर टू। इस कोड का काम यह है कि ये क्या करेगा, अलग अलग फाइलों को एक फाइल के अंदर merge कर देगा। जैसे कि यहाँ पर स्क्रीनशॉट देख रहे हैं आप, तो चलिए इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर हम चलते हैं इसमें, इसमें हम जो है इंसर्ट में जाके मॉड्यूल, एक और मॉड्यूल ले लेते हैं ब्लैंक, यहाँ पर पेस्ट करेंगे। और अब जैसे मैं इसको क्लिक करूंगा तो देखो यहाँ पर, देखो यहाँ पर एक शीट वन के नाम से है, ये तो ब्लैंक है, चलो इसको डिलीट कर देते हैं, ये किसी काम की नहीं है। और मैं इसको कोड को रन करता हूँ तो यहाँ पर एक merge के नाम से एक फाइल जनरेट हो जाएगी, शीट जनरेट हो जाएगी। अब देखो पेस्ट करने के बाद एक चीज आपको ध्यान रखनी है, वो आपको बता देता हूँ। आपका जो क्लिक है वो आपका पहली शीट पर होना चाहिए। अगर आपका क्लिक यहाँ पर दूसरी या तीसरी शीट पर होगा ना, तो डेटा को उसी तरह से वो डबल तिबल कर देगा। तो आपका क्लिक जो है पहली शीट पे होना चाहिए, आपको ध्यान रखना है। दोबारा बता रहा हूँ, पहली शीट पर क्लिक रखना है। उसके बाद आपको इस कोड को रन करना है, यहाँ क्लिक करके रन कर देते हैं। तो अब देखो जितना ज़्यादा डेटा होगा उतना ज़्यादा टाइम लगेगा। देखो कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो चलिए अब मैं यहाँ पर क्लिक करके इसको डबल क्लिक करता हूँ और देखता हूँ कि यहाँ पर क्लिक करके कितनी एंट्री आई हैं। तो आप देख रहे हैं चार हज़ार एक सौ सतासी एंट्रियां टोटल यहाँ पर आ चुकी हैं। तो मैं देखो फरवरी वाली शीट में जाता हूँ और फरवरी वाली, वाली शीट में ग्यारह सौ छिहत्तर एंट्रियां हैं। मैं आपको टोटल करके दिखाता हूँ। यहाँ लिखते हैं हम ग्यारह सौ छिहत्तर और जनवरी वाली शीट में जाते हैं, यहाँ क्लिक करके हम देखते हैं सोलह सौ बारह, सोलह सौ बारह और मार्च वाली में जाते हैं, यहाँ क्लिक करते हैं और चौदह सौ दो, चौदह सौ दो और मैं इसका टोटल करता हूँ ऑल्ट इक्वल टू, तो चार हज़ार एक सौ नब्बे और यहाँ क्लिक करके देखते हैं चार हज़ार एक सौ सतासी। ऐसा क्यों है, तीन इसने हेडिंग जो है स्किप कर दिए हैं, फर्स्ट वाले ये, पहला वाला ये और दूसरे का ये ऊपर जो हेडिंग है, यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पर ए टू से स्टार्ट किया है डेटा, जो कोडिंग लगाई ना वो ए टू से है। अगर आप चाहते हैं हेडिंग भी चाहिए आपको तो इस कोडिंग में ना एक काम, एक चेंजेस कर देना, यहाँ पर ए टू लिखा हुआ है ना, यहाँ ए वन कर देना, इसको ए वन कर देना, ठीक है। अच्छा, जो नए सब्सक्राइबर है उनको बता दूं कि अगर आप Excel को डीपली सीखना चाहते हैं बेसिक से एडवांस लेवल तक with M I S report and dashboard report, तो आप मेरे Excel के कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके अंदर आपको मैंने पूरा कवर किया है Excel को बेसिक से एडवांस तक। आपको अगर आप ये सीख लेते हैं फिर आपको कहीं और Excel सीखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको सारी चीज़ें इसमें मिल जाएंगी। यहाँ पर यहाँ पर मैंने पूरी डिटेल लिखी हुई है, आप जाकर चेक कर लेना, इसका नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया मैंने।
और कोई आपका क्वेश्चन है तो आप इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा कोर्स में क्या क्या चीज़ें हैं जो भी आप पूछना चाहें, ठीक है ना। चलिए अब हम बात करते हैं कोड नंबर थ्री की। तीसरा कोड किस काम का है, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसको मैं कोड को कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी, और नई फाइल में हम चलते हैं। ये नई फाइल है और यहाँ पर मैंने ऑल्ट एफ इलेवन कर लेता हूँ, चलो, और यहाँ पर इंसर्ट मॉड्यूल, यहाँ पर कोड को करा पेस्ट। अब देखिए इस कोड का क्या काम होगा, ये क्या करेगा, रन करते ही ये पूछेगा कि आपका डेटा कौन सी ड्राइव में है। बाकी कोड में नहीं पूछ रहा था ये किसी भी, तो यहाँ पर मैं जाता हूँ डी ड्राइव में और ये हमारा है फाइल्स के नाम से। इसको मैं ओके करूंगा तो जितनी भी फाइलें होंगी वो सारी जो है combine कर देगा। चलिए मैं ओके करता हूँ। तो यहाँ पर कोड में ये डिफरेंस था फर्स्ट वाले सेकंड में कि वो जो है पाथ नहीं मांग रहा था, पाथ हमने उसमें कोड में ही डाल रखा था, ठीक है। यहाँ पर इसमें जो है फोल्डर पिक करने का ये ऑप्शन देता है, ठीक है। क्लिक किया तो यहाँ पर इसने क्या किया, यहाँ पर तीन शीट वहां से डेटा से उठाकर यहाँ डाल दी है। अब यहाँ पर दो दो चीजों का डिफरेंस है। यहाँ पर शीट का नाम जो था जनवरी फरवरी मार्च, इसने यहाँ पर वो नहीं दिया है। यहाँ पर क्या दिया है, ये, ये अंदर शीट, अंदर जो शीट है उनका नाम दिया है। देखो यहाँ पर ये लक्की है, ये जॉन है, ठीक है, ये जिसने बनाई है उसके नाम मैंने यहाँ पर डाले थे। फॉर एग्जांपल मैं मार्च खोलता हूँ तो मार्च के अंदर किस नाम से शीट बनी हुई है, लक्की के नाम से बनी हुई है। तो यहाँ पर ये क्या करेगा, शीट्स के नाम से यहाँ पर जो है टैब बनाएगा। लेकिन जो फर्स्ट वाला कोड था, ये जो फर्स्ट वाला कोड था ये क्या कर रहा था, फाइल के नाम से टैब बना रहा था। तो चलिए अब हम इसको सबको बंद कर देते हैं और अब हम मेन वाले अपने टॉपिक पे आते हैं कि सारी फाइलों का डेटा एक के नीचे एक कैसे आएगा वन क्लिक के अंदर, ठीक है ना। तो उसका है कोड नंबर फोर, ये लास्ट वाला जो कोड है वो इसी काम के लिए है कि ये तीनों फाइल जैसे यहाँ पर दी गई ना, इनका डेटा यहाँ पर एक साथ merge होकर यहाँ पर आ जाएगा, जैसे कि मैंने फोटो में दिखा रखा है, ठीक है ना। लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखनी है, आपको ये यहाँ पर देखो फोल्डर नेम यहाँ पर दे रखा है हमने डी ड्राइव के अंदर फाइल्स के नाम से, ये सभी कोड के अंदर ये है। अगर आपका डेटा किसी और फोल्डर में है तो उसका फोल्डर का पाथ यहाँ पर आपको डालना है, या फिर आप ये कर सकते हैं डी ड्राइव में एक फाइल्स के नाम से एक फोल्डर बनाएंगे, उसमें सारी फाइलें कॉपी पेस्ट कर देंगे, ठीक है ना। तो चलो अब हम कोड नंबर फोर को कॉपी करते हैं। इसको लास्ट तक मैंने कॉपी किया और Excel खोल लेता हूं मैं, ऑल्ट के साथ एफ इलेवन और इंसर्ट में जाके मॉड्यूल कंट्रोल वी करके पेस्ट, ठीक है ना। डी ड्राइव में आपके फाइल्स के नाम से जो फोल्डर है उसके अंदर आपका डेटा होना चाहिए। अब मैं इसको देखो रन कर देता हूं, क्लिक करूंगा, प्रोसेसिंग स्टार्ट होगी, सारी फाइलों को ओपन करेगा, सारा डेटा कॉपी करेगा और एक शीट के अंदर ही पेस्ट कर देगा और यहाँ मैसेज आ जाएगा फाइल merge. ओके कर, ओके कर देते हैं और अब हम चेक कर लेते हैं, यहाँ क्लिक करा और इसको हम एक्सपेंड कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ एक ही शीट आएगी इस फाइल के अंदर और यहाँ क्लिक करके देखते हैं चार हज़ार एक सौ नब्बे, इसके अंदर हेडिंग भी इंक्लूड है। उसके अंदर चार हज़ार एक सौ सतासी थे पिछले वाले कोड में, क्योंकि उसमें मैंने हेडिंग नहीं दिए थे, इसमें विद हेडिंग मैंने यहाँ पर दे दिया है। देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, हेडिंग भी इसमें रिपीट हो गए हैं। मैंने कंट्रोल डाउनलोड करता हूँ तो देखो यहाँ पर ये हेडिंग रिपीट हो गए। इसी तरह से नीचे तक के डेटा में हेडिंग रिपीट हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर मैंने कोड में इसको ए वन दे दिया है इस बार। देखो यहाँ पर मैंने ए वन दे दिया तो ए वन से डेटा ये सिलेक्ट करेगा, ठीक है ना। अब देखो ये जो हम डेटा merge कर रहे हैं इसके अंदर इस कोड में कह लो एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि जो हमारी ये फाइलें हैं ना, मान लो ये वाली फाइल है हमारी जनवरी वाली, अब अगर इस डेटा के अंदर थोड़ा सा स्पेस है बीच में ना, ये मान लो दो इंसर्ट लगे हुए हैं, तो ये जो कॉपी करेगा आपका डेटा वो यहाँ से लेके यहाँ तक करेगा, पूरा नहीं कर पाएगा। तो आपका जो भी डेटा होना चाहिए उसके अंदर अगर कोई भी एक लाइन का स्पेस भी है, मान लो एक इंसर्ट मैं दे देता हूँ, तो आपका डेटा इतना ही जाएगा। तो आप ये ध्यान रखिएगा कि आपके डेटा में स्पेस नहीं हो, कोई रो ब्लैंक नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। अगर ब्लैंक है तो आपको, हाँ ब्लैंक का सॉल्यूशन भी आपको बता देता हूँ। अगर आपका डेटा ब्लैंक है तो उसमें आपको स्टार्टिंग में इंसर्ट देना है, यहाँ पर दे दो सीरियल नंबर वन टू और इस दोनों को सेलेक्ट करके ना नीचे तक ड्रैग कर दो, ठीक है, लास्ट तक। तो मैंने यहाँ डबल क्लिक कर लेता हूँ, लास्ट तक ड्रैग हो जाएगा। अगर नहीं हुआ तो मैनुअल ड्रैग कर लेना। अब हमारा ये जो है फिल माना जाएगा। अब जो ये कॉपी पेस्ट करेगा ना, ये पूरे को करेगा। अब ये यहाँ पर अगर ब्लैंक है कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर फिल हुआ हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन ये आपको सारी फाइलों में करना पड़ेगा, आपको सीरियल नंबर ना फिर सारी फाइलों में लास्ट तक नीचे तक डालना पड़ेगा। और मैं नीचे तक जाता हूँ, देखो यहाँ तक का डेटा ये कॉपी करेगा। अगर मान लो ये सीरियल नंबर मेरा यहाँ तक अटक गया ना, तो यहाँ तक का डेटा लेगा। तो ओवरऑल ये है कि आपके डेटा में रो ब्लैंक नहीं होनी चाहिए, बस ये ये मेन चीज है। मैं बाकी इसका कोई ऐसा सॉल्यूशन अगर मुझे मिलता है, अभी मैंने ढूंढा इसका सॉल्यूशन मिल नहीं पाया कि अगर रो ब्लैंक है तो कैसे ये कॉपी करे पूरे डेटा को। जैसे ही मिल जाएगा तो यहाँ पर मैं एक और कोड डाल दूंगा, कोड नंबर फाइव करके, तभी फोर तक है और पाँच, मतलब यहाँ पर फोर वेज मैंने बताया तो फाइव वेज सिक्स वेज हो सकते हैं, और मैं इन फ्यूचर कोड यहाँ पर डालने की कोशिश करूंगा, ठीक है ना। बाकी मेरी वेबसाइट पर TechGuruPlus dot com पर आप जैसे ही जाएंगे ना तो यहाँ पर आपको बहुत काम के टेम्पलेट वगैरह मिलेंगे, ये आप चेक कर लेना, ये बहुत काम में आएंगे। जॉब के रिज्यूम के टेम्पलेट हैं, बहुत लोगों को जरूरत पड़ती रहती है, अलग अलग डिजाइन मैंने यहाँ पर डाले हैं बहुत अच्छे अच्छे, तो काफ़ी सारे हैं, दो सौ तीन सौ हैं टेम्पलेट, आप चेक कर लेना। और काफ़ी सारे प्रोजेक्ट वगैरह डालता रहता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर आप चेक कर लेना। अच्छा, आपका कोई ऐसा क्वेश्चन है इसी तरह से कोई टॉपिक आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बना के डालूं, आपको बहुत प्रॉब्लम होती है, आपका बल्क डेटा है कुछ ऐसा है, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं कोशिश करूंगा वीडियो बनाऊंगा, कोई ऐसा कोड निकाल के लाऊंगा जिससे आपका वन क्लिक में काम हो जाए। अच्छा, वीडियो पूरी हो गई थी और मुझे बाद में ध्यान आया तो इसलिए अलग से वीडियो बना रहा हूँ कि आपको ना ये जो आपका डेटा है उसका पैटर्न सेम होना चाहिए, आपके ऊपर के हेडिंग सेम होनी चाहिए। मान लो एक शीट में पांच कॉलम में आपका डेटा पड़ा हुआ है, ऐसा नहीं कि दूसरी शीट में दस कॉलम में आपका डेटा हो, तो merge तो कर देगा, तब भी ये merge कर देगा, लेकिन प्रॉब्लम ये आएगी आपको कि आप उसमें फिर जब डेटा पूरा merge हो जाएगा अलग नहीं कर पाओगे कौन सा डेटा कौन सी शीट से आया है। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि ये जो कोड है ये मैं Excel यूज़ कर रहा हूँ 2016, तो 2016 और 19 दोनों में ये कोड काम करेगा, लेकिन 2007 में काम करेगा या नहीं इसका मुझे पता नहीं है क्योंकि वो पुराना वर्जन है, ठीक है ना। उसमें आप ट्राई कर लेना, अगर वो चल जाए तो ठीक है, नहीं चला तो आप किसी का, किसी और का लैपटॉप लेके जिसमें 2016 हो या 19 हो उसमें यूज़ करके वापस अपना डेटा merge करके वापस ले लेना, ठीक है ना। तो चलो मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.